लेट स्टार्ट एक्जाम्पल थ्री हाव मच पॉजिटिव एंड नेगेटिव दोनों फाइंड करना है चार्ज इस देर इनक कप अफ वाटर मतलब कि यहाँ पे कोई भी वैल्यू नहीं दिये अगर जब कोई वैल्यू ना दे तो कुछ ना कुछ वैल्यू तो हमें यूज करने ही पड़ती है हम क्या करेंगे स्टांडर्ड मेजर्मेंट आफ एनी कप अफ वाटर इस टू फिफ्टी ग्राम मिन्स टू फिफ्टी ग्राम वाटर इन कप इतना कोई भी कप में पानी जायकर यह स्टांडर्ड है आप कम ज़्याद भी कर सकते हैं ठीक है लेकिन उस हिसाब से वैल्यू आपकी वैडियेशन में आएगी ठीक है तो द्यांज रखना है अगर हमने टू फिफ्टी ग्राम वाटर लिया है तो उसमें कितना मिलना चली है means N is equal to 250 6.023 10 23 divided by 18 Calculation is 83.65 10 23 23 molecules means 8.365 10 raise to 24 molecules in 250 gram water means 8.365 10 raise to 24 molecules आपको cup of water में मिलेंगे, ठीके, H2O means 2 hydrogen plus 1 oxygen, 2 hydrogen has 2 electron and 2 proton, 1 oxygen has 8 electron and 8 proton, total 10 electron as well as 10 proton, जितने electrons होंगे उतने ही protons होंगे, ओके, तो चलो आगे बढ़ते हैं, अगर एक molecule, पानी का एक molecule, 1 molecule of water consist 10E charge, either negative or positive, अभी एक की बात करेंगे, तोनों की बात में करेंगे, So, N molecules consist 8.365 10 raise to 24 multiplied 10E, E means 1.6 10 raise to minus 19 is equals to 133.84 10 raise to 24 minus 19, it's 6, sorry minus 8, 5 1.3384 10 raise to 7, 1.34 round figure करो, 10 raise to 7 कुलम चार्ज, ये चार्ज नेगेटिव है, उतना ही positive है, because negative और positive चार्ज पानी के अंदर सेम होता है, ठीके, तो ये रहा आपका answer, related करेंज ए करेंजिव होいी तो अट थार्जेश हैä, depending क明 equipped रु का रहाई है, दthe